मात्म रंग संग यहां सजेंगे जीवन के सबरंग, सबरंग, सबरंग नमस्कार सुप्रभाद, स्वागा तभी नंद आप सभी का सबरंग कारिक्रम में मित्रों हमारी बड़े बुजूर्ग पहले कहा करते थे कि पढ़ेंगे लिखेंगे तो बनेंगे नवाब और खेलेंगे कूदेंगे तो होंगे खराब आपने भी अपने बड़ों से ये बात जरूर सुनी होगी वो कहा करते थे कि पढ़ो तभी तुम नवाब बनोगे अर्थात अच्छा उंचा पद पाओगे नौकरी पाओगे और बस खेलते कूदते रहोगे तो खराब हो जाओगे तुम्हें जीवन में कुछ भी नहीं मिलेगा लेकिन मित्रों ये बात अब पुरानी हो गई है अब तो खेल कूद के भी नवाब बना जा सकता है हम देखते हैं कि खेल के क्षेत्र में जो खिलाडी है वो कैसे देश का नाम रोशन करते हैं चाहे हम Asian Games को देखें चाहे Olympics को देखें और उतने बड़े लेवल पे ना भी जाएं तो भी City लेवल पे हो, District लेवल पे हो, State लेवल पे हो वहाँ पे भी जो खिलाडी अची performance देते हैं, वो कितना नाम कमाते हैं, परिवार का भी नाम होता है, तो देश का भी नाम होता है अमित्रों, खेल सचमुच जीवन में आगे से आगे बढ़ने का बहुत सुन्दर एक माध्यम है, साधन है, मनुरंजन तो है ही, लेकिन साथ साथ ये हमें नवाब भी बनाने वाला, इसलिए खेल को भी अपने जीवन में जरूर हम शामिल करें आज मैं खेल की वादिसले कर रहा हूँ, क्योंकि आज राश्ट्रिय खेल दिवस है, प्रतिवर्ष हम 29 अगस्त को राश्ट्रिय खेल दिवस मनाते हैं, मेजर ध्यान चन जी, जो की हौकी के जादुगर थे उनकी स्मृती में तो आज की राश्ट्रिय खेल दिवस की, आप सभी को हारदिक बधाईयां और शुपकामनाय देते हुए, आईए लिए चलता हूँ आपको, आज की सुन्दर सुभाक्य के ओर ओम शांती, कहते हैं, जिन्दगी दिल की धड़कन की तरह होती है, जिसमें उतराव और चड़ाव आना अनिवारे है यदि लाइन फ्लैट हो गई, तो जिन्दगी नीरस सी हो जाती है इसलिए जीवन में, जितना चड़ाव का महत्व है, उतना ही उतराव का भी महत्व है क्योंकि हमारे उतराव, हमें बहुत से सबक सिखाने के लिए आते हैं और जब तक हम ये सबक सीख नहीं लेते, तब तक आते ही रहते हैं और जब हम सीख जाते हैं, तो हम उचाईउं को छूने लगते हैं, और उपर उठने के बाद, यदि हम से कोई गलती हो जाए, यहामें अभिमान आ जाता है, तो हम फिर से उतराव की और आ जाते हैं. इसलिए उतराव और चड़ाव की इस गतिमान जिंदगी का आनन्द उठाते रहें, जब आप उपर उठें, तो अभिमान न करें, और जब नीचे आएं, तो हताश न हो जाएं, अपने द्रिश्टिकोन को सदा सकारात्मक रखें, यकीन मानिएगा, आपको उतराव में भी च इसलिए कोई न कोई खेल जिसमें आपकी रूची है, उसे आप अपने जीवन में जरूर शामिल करें, यदि आपी आजकल भाग दोड़ भरी जिंदगी है, तो हम सोचते हैं कि खेलने कूदने का टाइम हमें कहां मिलता है, लेकिन इसके लिए आदे गंटे, एक गंटे का वक्त जरूर निकालें, क्योंकि मन स्वस्थ होगा, तन स्वस्थ होगा, तभी तो कारिय को आप बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे, और खेल के माधियम से जो पसीना हम बहाते हैं, उससे भी शरीर के टॉक्सिंस ही तो बाहर निकलते हैं, और आप देखेंगे मित्रों, संसार के जितने पी सफन लोग हैं, वो भी खेल को बहुत ज्यादा अपने जीवन में महत्व देते हैं, आध्यात्म के क्षेत्र में भी जो रहे हैं, वो भी खेल को महत्व दिया करते थे, प्रजापिता ब्रह्मा, जो कि ब्रह्मा कुमारीस के साकार संस्थापक हैं, वो भ आज के खेल दिवस पे जरूर ये संकर्प लें कि कोई ना कोई खेल जरूर हम प्रती दिन खेलेंगे ताकि हम भी संपूर्ण रूप से स्वस्त रहें नमस्कार वीट कम करने की जो अलग-अलग वीधियां है एक तो जिसमें का व्यक्ति खुद कोशिश करता है उसके अलावा कहेंगे कि जब आप डाइटिशन के पास जाते कोई डॉक्टर के पास जाते हैं तो एक तो है जिसको कहा है कि हई प्रोटीन डायेट कि जिसमें व्यक्ति प्रो कि बहुत बड़ी डेफिसिट नहीं लानी है अगर आपके आवश्यक्ता 2200 की है तो भी आपको 1200, 1300, 1400 कैलरी जरूर लेनी है तो वैसे भी एक महिने में आपका करीब 3 किलो वजन कम होने लगेगा और यह हाई प्रोटीन डायेट है वह काफी प्रचलित है और वो काम भी करता है तो वह इज्वीए एक प्रकार से देखो तो उसमें भी कैलरी इंपॉर्टेन और जो थोड़ा शुरू में काम है कि वाटर जो है ओनिकल जाता है और कैलरी डैफिसिट भी क्रिएट होती है इसलिए आपके लिए आपके लिए इसी हो जाता है पिर और कहीं डायेट है भल सा प्रोटीन अब इसके पिछे का प्रंसिपल है जैसे कहते हैं की मिहीरे से ही दिरे को घशा जाता है तो fat, fat को मारती है, heavy high fat होने से ketone bodies निरमान होते है, जो ketone bodies निरमान होते वो fat को destroy करते तो उसमें वेट कम होता है परन्तु थोड़ी भी अपने गलती कि क्योंकि व्यक्ति कर नहीं पाता है वह एकजेट जो चीजी आपको बताई गई है वैसे ही आप फॉलो करते हैं तब तो अच्छा है परन्तु अधिक कहेंगे कि 95% उसको फॉलो नहीं कर पाते हैं और फि क्योंकि आपमें क्यालरी डेफिसिट भी क्रियेट नहीं की और साथ में कुछ ऐसी चीजें भी ले ली कि जिसके अंदर काफी कार्बो हाइडरेट थी तो फिरो कीटन बॉडिस क्रियेट नहीं होगी तो लाब होने से उल्टा आपको नुक्षान होगा और ऐसे पैलो डाये है बला हर काम करेगा तुम जो बेसिक प्रिंसिपल मैंने कहा है एक तो उसकी मेकेनिजम को समझ लीजी डॉक्टर से भी और फिर एक्जैटली लंबे समय तक उसे फॉलो करना है तब आपको रिजल्ट मिलेगा नमस्तर ना केवल हमें मानसिक और शारिरिक रूप से तरो ता की विक्सित करते हैं अनेक मुल्यों को विक्सित करते हैं यदि आप कहराही से देखें तो एक जो खिलाडी होता है बहुत ही परिश्रमी होता है मेहनत करता है वो सफल होने के लिए वो लगातार लगा रहता है उसके अंदर आप सतत देखेंगे कि एक जोश बना रहता है ए उसके अंदर dedication की भावना आती है, वो अनुशासन प्रिय हो जाता है, तो जब ये सारे गुण होते हैं, तभी खेल के क्षेत्र में कोई भी खिलाडी सफल होता है, और जो कोच होते हैं, वो भी अपने खिलाडीों को इन बातों का ध्यान रखने के लिए बहुत बहुत जोर द अपनी जीवन में लाना चाहते हैं, वो सहज ही खेल के मार्धियम से हमारी जीवन में आ जाते हैं, और खेल के क्षेत्र में तो हम सफल होते ही हैं इन मुल्यों के साथ, लेकिन जीवन के क्षेत्र में भी ये मुल्य हमें सफल होने में बहुत-बहुत मदद करते हैं, तो है बहुत जरूरी खेल खेलना ताकि खेल खेल में हमारी जीवन में ये सारे मुल्य भी आ जाए और हमारा जीवन सुन्दर मुल्यों से श्रेंगारित होके हमें सफल ताकि शिखर की ओर लिये चले बित्रों मनोज खुश्णमा का आप सभी को पाणाम और शांती जिन्दगी को खेल की तरे खेलने और निखारने का संदेश देती हुई प्रतुत है ये लगुकावे रचना जिन्दगी के खेल में जिन्दगी के खेल में न मुश्किलों से हारिये मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारिये हार जीत जैपराजिका जगत में खेल है दिलों को जीते प्रेम से तो मन से मन का मेल है हार जीत जैपराजीका जगत में खेल है दिलों को जीते प्रेम से तो मन से मन का मेल है सदभावना से खेलते हर खेल को निखा रिये मसकुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवा रिये जाती भाषा रंग भेद में ये विश्व बट रहा खेल भावना किरण से ये तमस है चट रहा जाति भाशा रंग भेद में ये विश्व बट रहा खेल भावना किरण से ये तमस है चट रहा ये सूत्र एक ताका है इसे नहीं बिसारिये मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारिये मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारी है इस धरा पे आए जो भागे द्वार हैं खुले जगत के खेल के नियंता प्रभु है यहां मिले विजे है उसके साथ से बस प्यार से पुकारी है मित्रों आज राश्ट्रिय खेल दिवस के आऊसर पे हमने खेल पर ही बात की और आज का सबरंग खेल को ही समरपित था ना केवल वो खेल मित्रों लेकिन जीवन भी तो एक खेल है इसे हम खेल की तरह खेलें कहते हैं ना Life is a game, play it और खेल हमेशा आनंद के लिए होता है हम यद्यपी एक खिलाड़ी ये सोचता है कि हर बार मेरी जीत हो लेकिन हम ये जानते हैं कि हर बार जीत नहीं होती कभी जीत है तो कभी हार है दोनों में हम अपनी मन के स्थिती को समान रखें जीत में बहुत ज़्यादा फूल ना जाएं और हार में बहुत ज़्यादा फुस भी ना हो जाएं कि अब मेरे से कुछ नहीं होगा डटे रहें, खेलना जरूरी है, क्रिस पे जमे रहना जरूरी है यदि आप खेलते रहेंगे तो रन बनते रहेंगे, यदि आप खेलते रहेंगे तो आनन्द लेते रहेंगे यदि आप खेलते रहेंगे तो आपके लिए तालियां बचते रहेंगे इसलिए खेलते रहें बिना निराश हुए और ये कहा जाता है मित्रों कि व्यक्ति वास्तों में तभी हारता है जब वो हार मान लेता है कहते हैं ना मान लो तो हार है और ठान लो तो जीत है इसलिए यदि बार-बार हार हो भी रही हो जीवन में कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत मैनत करते हैं प्रयास करते हैं लेकिन हार प्यार होती ही रहती है लेकिन हार भी हमें हरा हरा के हार जाए हमारी अंदर ऐसी जीवटता होने चाहिए ऐसी हमारी अंदर एक द्रिड़ता होने चाहिए जजबा होने चाहिए कि हम जीत के ही रहेंगे तो ठान ले कि मुझे इस जीवन के खेल में जीतना ही है आगे बढ़ना ही है अपने ध्ये को प्राप्त करना ही है तो सचमुष आपको कोई भी जीत प्राप्त करने से रोक नहीं सकेगा तो खेल का आनन्द भी लें और साथ ही यदी हार हो रही है तो उससे सीखते हुए आगे बढ़ते चलें आपकी जीत निश्यत्रूप से होगी ही होगी आज के राश्टे खेल दिवस पे यही हमारी मंगल कामना और शुप कामना है कि जीवन के खेल में आप आगे से आगे बढ़ें विजई होते चलें और इस खेल में ऐसा प्रदर्शन करें कि सभी आपके लिए वाह वाह कहे उठें अपना दियान रखिएगा कल पुना इसे वक्ताब सबसे मुलाकात होगी नमस्कार ओम शांते